पाठ एक किरण का संदेश कवी श्रीनात सिंग मेरे कमरे में सूरज की एक किरण नित आती है जिसको पाती पास उसी पर अपनी चमक चढ़ाती है बच्चे होते हैं उदास पर वहर दम मुसकाती है चुपके से आखें चमकाकर कानों में कह जाती है प्यारे बच्चो मुझसा ही है चमकदार तेरा जीवन भारत माता सूरज सी है तू है उसकी एक किरण शबदार्थ सूरज सन नित डेली रेगिलर चमक, शाइन, हरदम, ओल्वेज, चमकदार, ब्राइट किरण, रे, पास, नियर, उदास, साड, कहना, से, जीवन, लाइफ मुहावरा, आखे चमकाना, इधर उधर देखना, सही विकल्प चुनिये कमरे में सूरज की किरण कब आती है नित बच्चों के मन में कभी कभी कैसा भाव उभरता है उदासी का भारत माता किसके समान है सूरज के बच्चे होते हैं उदासपर, वह हर दम मुसकाती है शुपके से आखे चमकाकर, कानों में कह जाती है प्यारे बच्चों मुझसा ही है, चमकदार तेरा जीवन भारत माता सूरज सी है, तू है उसकी एक किरण प्रश्णों के उत्तर सूरज की किरण नित कहां आती है सूरज की किरण नित कमरे में आती है सूरज की किरण अपने पास वालों के साथ क्या करती है सूरज की किरण अपने पास वालों पर अपनी चमक चढ़ाती है सूरज की किरण बच्चों को चुपके से क्या कहती है कि बच्चों तुमारा जीवन भी मेरी तरह चमकदार है कविता में भारत माता और बच्चों को किनके समान बताया गया है कविता में भारत माता को सूरज और बच्चों को किरणों के समान बताया गया है रवी, सूरज, दिवाकर, दिनकर, भासकर, भानु, आदित्य यहाँ पर दिये गए सभी नाम सूर्य के हैं ये सभी नाम समान अर्थ प्रकट करते हैं समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्द समान अर्थी या परियायवाची शब्द कहलाते हैं चंद्रमा, मयंक, शशी, पेड, व्रिक्ष, तरू, नदी, सरित, तटिनी, पक्षी, खग, विहग किरन, रे, जीवन, लाइफ, चमक, शाइन, डेइली, नित, ओल्वेज, हर्दम, ब्राइट, चमकदार, वाक्य बनाईए किरन, मेरे कमरे में सूरज की एक किरन आती है उदास, हमें उदास नहीं रहना चाहिए हर्दम, किरने हर्दम मुस्काती है चमकदार, हीरा चमकदार होता है भारत माता सूरज के समान है और भारत वासी उनकी किरने है सूरज, किरण, उदास, बच्चे, मुस्काती, चुपके, आखे चमकदार, जीवन, भारत जरा इन्हें भी जाने प्रातहकाल सूरज की रोशनी से शरीर को विटामिन डी मिलता है सूरज के कारण ही बादल बनते हैं और वर्शा होती है सूरज की रोशनी से ही फूलों में रंग का निर्मान होता है सूरज की रोशनी में पेड़ पाओधे अपना भोजन तयार करते हैं समझ गए?